Hello friends, welcome to my channel cook with Neelu. तो चलिए आज बनाते हैं नारियल से बहुत ही स्वादिष्ट Laddu. तो इसे कैसे बनाना है आप पूरी रेसिपी ज़रूर देखिएगा। अगर आपको बहुत इंस्टेंट में मिठाई बनानी है ना तो आप nariyal ke laddu बनाइएगा, बहुत जल्दी बन जाते हैं। इससे बर्फ़ी भी बन जाती है, Laddu भी आप किसी भी शेप में दे सकते हैं इसे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं मिल्क पाउडर ली हूँ एक कप, उसमें मैं दूध डाल रही हूँ एक कप। दोनों को अच्छे से मिला लेना है। आप थोड़ा थोड़ा दूध डाल के ही मिलाइएगा, मैं एक साथ डाल दी हूँ और इसलिए मिलाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। अगर आप एक साथ दूध और मिल्क पाउडर को मिलाएंगे तो आप चाहे तो इसमें हल्का कुनकुना करके भी दूध डाल सकते हैं, इससे जल्दी मिल जाएगा। और यहाँ पर मैं दो कप यहाँ पर नारियल का बूरा ले लेती हूँ। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है, सूखा नारियल का बूरा है ये। उसके बाद मैं दोनों को अच्छे से मिला के इसको थोड़ा सा गैस में चढ़ा के अच्छे से इसको मिलाऊंगी और ये धीरे धीरे सूखता जाएगा और जिससे ये नारियल का जो बूरा है वो भून भी जाएगा, अच्छे से फ्राई हो जाएगा और दूध भी अच्छे से पक जाएगा, दोनों सब अच्छे से मिल जाएंगे तो ये Laddu बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे चम्मच चलाते रहना है। आप चाहे तो इसमें मोटे तले की कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं या नॉन स्टिक पैन, जिससे थोड़ा आसानी होगी। मैं पीतल की कढ़ाई में बना रही हूँ ना, इसे इसका चम्मच चलाना बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि ये नीचे से चिपकने लग जाता है और इस टाइप की मिठाई होती है ना वो थोड़ा चिपकती ही है। तो देखिए यहाँ पर मैं फटाफट से इसे अच्छे से मिला लूँगी और ये इसमें ना चीनी और डालना है क्योंकि जब ये सूख गया है अब हम इसमें चीनी डाल लेते हैं। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। तो यहाँ पर ले लेती हूँ मैं आधा कप चीनी ले रही हूँ। आप कम खाना चाहते हैं तो इससे भी दो तीन चम्मच में डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं आधा चम्मच इलायची पाउडर ले लेती हूँ और इसे मिलाऊंगी। और यहाँ पर आधा चम्मच मैं घी भी डाल लेती हूँ, इससे इसका फ्लेवर है ना जो बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब मैं सबको मिला लेती हूँ और जब हमने चीनी डाली है इसके मेल्ट होने तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आएगा और एकदम नारियल का Laddu ना आपको मार्केट से भी अच्छा बनकर तैयार होगा। तो देखिए ये पूरा हो चुका है। अब मैं इसे गैस को बंद कर देती हूँ और थोड़ा सा ठंडा करके मैं इसे गोल गोल बना लूँगी, जैसे नारियल का Laddu होता है। तो चाहे आना आप ना इसको आप बर्फ़ी भी बना सकते हैं। तो अगर यहाँ पर मैं Laddu बनाती हूँ और उसको ना सूखा नारियल में लगा के इसके प्लेट में रखते जाती हूँ ताकि देखने में बहुत ही टेस्टी दिखता है ये। तो ये देखिए फटाफट से मैं इसमें सबको बना लूँगी मैं इसी तरीके से। और ये बन गया हमारा नारियल का बहुत ही टेस्टी Laddu. तो आप लोग अपने घर में ज़रूर बना के देखिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपका Laddu कैसा बना है। तो ये देखिए हमारा Laddu बनकर तैयार हो चुका है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अगर आप किसी को देंगे ना तो ज़रूर पूछेंगे आप कहाँ से ख़रीद के लाएँ, तो मतलब इतना ज़्यादा टेस्टी बना है। आप घर पर ही आसानी से Laddu बना सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। अच्छी लगी रेसिपी तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much everyone.